मैं अपने पिछले कई वीडियोस के अंदर आपको बार बार बता चुका हूं कि 5 EMA Strategy के अंदर एंट्री अगर आपको गैप अप के केस में मिलता है तो आप उसको जरूर ट्रेड करना। और पिछले संडे सेशन के अंदर जो कि मास्टर क्लास होता है उसके अंदर मैंने स्टूडेंट्स को भी बताया था कि गैप अप को इफेक्टिवली कैसे ट्रेड किया जाता है। लगातार मैं आपको बताता ये चीज आ रहा हूं अपने वीडियोस के अंदर, और आज हिस्ट्री ने अपने आप को फिर से रिपीट किया। BankNifty के अंदर पांच मिनट का चार्ट मैंने लगाया हुआ है, आज का लाइव मार्केट अभी मार्केट ओपन है और आप देखोगे गैप अप ने फिर से अच्छे तरीके से 5 EMA Strategy के अंदर काम किया, क्योंकि मार्केट का सेंटीमेंट नेगेटिव है। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो मार्केट डाउन साइड में जा रहा है और ऐसे में मॉर्निंग आवर्स के अंदर अगर आपको एक अच्छा खासा गैप अप नजर आ जाता है तो जो लोग नेगेटिव सेंटीमेंट की वजह से लॉस कर रहे हैं उनको एक मौका मिल जाता है प्रॉफिट बुकिंग का। और उस प्रॉफिट बुकिंग के अंदर हम जो क्या करते हैं, डाउन साइड का ट्रेड प्लान करके यानी कि पुट बाय करके पैसा बनाने की कोशिश करते हैं। आप यहां पे देखो, मैं आपको चार्ट में दिखाता हूं, बातें नहीं करते, सीधा चार्ट में देखते हैं। पांच मिनट का ये चार्ट मैंने लगाया हुआ है, मार्केट अभी भी ओपन है, बज रहे हैं ग्यारह, तकरीबन सवा ग्यारह के आसपास हो रहा है। आप देखो यहाँ पे पहला ट्रेड आपको मिला, ये देखो सबसे पहले तो गैप अप ओपनिंग हुई और उसके बाद पहला ट्रेड मिला आपको इस कैंडल पे। अब जिन लोगों को 5 EMA Strategy कैसे यूज किया जाता है नहीं पता है तो आप देख सकते हो 5 EMA Strategy everything Gopal Chaudhary के नाम से आप यूट्यूब पे सर्च करो और आपको जो है वीडियो मिल जाएगा। आसान तरीके से मैंने समझाया है कि 5 EMA Strategy को किस तरीके से यूज किया जाता है इफेक्टिवली और कौन-कौन सी बातें हैं जिनको ध्यान में रख के आप जो है 5 EMA Strategy की एक्यूरेसी को इंक्रीज कर सकते हैं। ठीक है, चलो। और इसके अलावा जो लोग पुराने हैं भाई, इस वीडियो को अभी लाइक कर दो क्योंकि चैनल को सपोर्ट मिलता है इससे। जो लोग नए हैं वो इस वीडियो को लाइक वीडियो देखने के बाद कर देना अगर आपको क्वालिटी अच्छी लगती है तो। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। जब भी इस तरह की वीडियोस मैं बनाऊंगा तो आपके पास नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आ जाएगा। इसके लिए जरूरी है कि आपने सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस किया हो और ये पूरा प्रोसेस जो है फ्री ऑफ कॉस्ट है। वीडियो देखते जरूर हो लेकिन चैनल को सपोर्ट नहीं करते आप लोग। चलो ठीक है, यहां पे समझाता हूं आपको। तो ये वाला जो कैंडल है इसका लो देखो ब्रेक हुआ। जब भी कोई कैंडल 5 EMA से ऊपर क्लोजिंग दे दे और उसका लो टच नहीं कर रहा है तो जैसे ही लो ब्रेक होगा हम एंट्री प्लान करेंगे। तो यहां पे ये पहला लो ब्रेक हुआ इस कैंडल से, ग्रीन कैंडल से, नौ पच्चीस वाली ये कैंडल है। ठीक है, लेकिन इसने क्या किया, आपका एसएल ले लिया, क्योंकि अगर आप देखो कि कैंडल हाई का आप स्टॉप लॉस रखते तो ग्रीन कैंडल ने ही आपका एसएल भी यहां पे हिट करा दिया। अब यहां पे टूल लगा के देखते हैं कि कितने पॉइंट का हमारा एसएल जो है यहां पे गया। ये हमारी एंट्री हो गई, कैंडल हाई हमारा स्टॉप लॉस हो गया, तो तकरीबन 84 पॉइंट का स्टॉप लॉस यहां पे आपने दे दिया। ठीक है, ये मैं बात कर रहा हूं, अ, ये ऑप्शन का चार्ट नहीं है, ये हमारा इंडेक्स का चार्ट है। तो 84 पॉइंट यानी ऑप्शन के चार्ट पे इसका हाफ कर दो, तकरीबन 42-43 पॉइंट का स्टॉप लॉस जो है आपने ऑप्शन के चार्ट पे दिया। ठीक है, चलो अभी रेफरेंस के लिए हम 84 पॉइंट मान लेते हैं क्योंकि हम इंडेक्स पे ही सारा कुछ देख रहे हैं, तो आप 84 पॉइंट मान के इसको चलो। ठीक है, पहला आपका स्टॉप लॉस चला गया। लेकिन क्योंकि ये गैप अप ओपनिंग वाला ट्रेड है तो ऐसे में मुझे क्या करना है, हर ट्रेड को प्लान करने की कोशिश करनी है बेटर सेटअप के साथ में। तो ये वाले ट्रेड में तो आपका एसएल गया। सेकंड एंट्री देखो आपको कहां मिली, इस वाले ट्रेड के अंदर। देखो ये ग्रीन कैंडल है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग कैंडल।
कायदे से अगर आप देखोगे तो इसने क्या किया, डे हाई को तोड़ा। ये ये वाली जो कैंडल थी इसका हाई था, इसी हाई को तोड़ के ग्रीन कैंडल ऊपर की तरफ गया, लेकिन क्योंकि ये गैप अप ओपनिंग है तो ऐसे में मार्केट के अंदर जिन लोगों को प्रॉफिट हो रहा था ये एक अच्छा खासा मौका था, मौका यहाँ पे मिला उनको कि यहाँ से वो प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर सकें। और अगर आप ऐसे नहीं भी देखते हो, ये बात समझ में आपको नहीं आती, तो सेकंड तरीका जो है इसको समझने का वो देखो। एक ग्रीन कैंडल स्ट्रांग बनी, लेकिन अगली ही कैंडल ने पूरी तरीके से उसको क्या कर लिया, एनगल्फ कर लिया। एनगल्फ करने का मतलब क्या हो गया, जितनी बायर्स की पावर थी वो सारी पावर्स सेलर ने पूरी तरीके से खत्म कर दी। एक तो स्ट्रॉन्ग कैंडल ग्रीन, मतलब बायर्स ने पूरी पावर यहां पे लगाई, लेकिन उस पूरे पावर को ओवरकम करते हुए सेलर्स ने उसको दबा दिया और उस कैंडल को एनगल्फ कर लिया। तो जैसे ही इस कैंडल का लो ब्रेक होगा, इस ग्रीन कैंडल का, आपको एंट्री प्लान करनी है। यहां पे हो गया एंट्री प्लान, और कैंडल का हाई या फिर स्विंग का हाई आपका स्टॉप लॉस होगा, जो कि है 116 पॉइंट का एक बड़ा सा स्टॉप लॉस है। और मैंने आपको पिछले वीडियोस के अंदर ये बताया है कि जब भी आपका स्टॉप लॉस बड़ा होता है, यानी कि सवा सौ पॉइंट का, डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास का होता है, आपको क्या करना है, वन इज टू थ्री का टारगेट जो कि मिनिमम टारगेट होता है वो एक्सपेक्ट नहीं करना है। क्यों? क्योंकि आपका स्टॉप लॉस 116 पॉइंट का है। टारगेट लेने के लिए मार्केट को तकरीबन 400 पॉइंट मूव करना पड़ेगा या 350 पॉइंट के आसपास मूव करना पड़ेगा, लेकिन BankNifty हर दिन 350 पॉइंट का मूव दे दे ऐसा जरूरी नहीं है। तो अगर आपका स्टॉप लॉस छोटा है, वन इज टू थ्री के टारगेट का वेट करो, और अगर आपका स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो जाता है, सौ सवा सौ पॉइंट, डेढ़ सौ पॉइंट तक पहुंच जाता है, तो आप वहां पे one is to two, one is to one point five लेके भी निकल सकते हैं। और यही समझदारी है। आप यहां पे 400 पॉइंट का वेट करोगे तो वो हर दिन आपको मूव नहीं मिलने वाला है, ध्यान देना। लोग कहते हैं ना कि स्टॉप लॉस बार बार क्यों हिट हो जाता है, इसीलिए हिट होता है क्योंकि आप सवा सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के बैठे हुए हो कि मैं तो भैया वन इज टू फोर या वन इज टू थ्री लूंगा, तो विच इज रॉन्ग, गलत होता है वो। तो यहां पे देखोगे मार्केट कहां तक गया, यहां पे देखो ये मार्केट पहुंचा 170 पॉइंट का टारगेट इसने दिया। अब ध्यान से समझना, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, आपने पहला ट्रेड लिया, कितने पॉइंट का स्टॉप लॉस दिया, तकरीबन 84 पॉइंट का। आपने दूसरा ट्रेड लिया, कितना ट्रेड पैसा ले लिया आपने मार्केट से, 170 पॉइंट आपने ले लिए, यानी कि तकरीबन तकरीबन 80-85 पॉइंट आपने एक्स्ट्रा मार्केट से निकाले। और यही कंडीशन होती है बाजार के साथ में, जब भी आपको देना पड़े आप छोटा दो, और जब भी आप टारगेट ले रहे हो आप बड़ा लो। इसी वजह से आप अपना कैपिटल जो है ग्रो कर पाओगे मार्केट के अंदर में। ध्यान देना, 5 EMA Strategy के अंदर 12 ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैं अपने संडे के लाइव सेशन के अंदर एक्सप्लेन करता हूं, और उस सेशन को सिर्फ जो 5 या 6 लोग जो है ज्वाइन कर सकते हैं। अब ये 5-6 लोग ही क्यों, ज्यादा क्यों नहीं? ऐसा इसलिए ताकि मैं उनके डाउट्स को, उनके क्वेश्चंस को ले सकूं। लाइव क्लास होती है, रिकॉर्डिंग तो ये है नहीं, तो लाइव क्लास का बेनिफिट ये होता है कि आप लोगों का माइक ऑन होता है। वेबिनार ये नहीं है कि आपका माइक बंद है, आप सब सुन रहे हैं।
लाइव क्लास है तो वहाँ पे क्या होगा कि आपका माइक पूरे टाइम भर ऑन रहेगा और आप जितने भी क्वेश्चंस होते हैं आप देन एंड देयर क्लियर कर पाते हैं। और सेशन के बाद भी अगर आपको कोई डाउट रहता है तो मेरा डायरेक्ट नंबर आप लोगों के पास में होता है और नंबर आपके पास मैं यहाँ पे बता देता हूँ, ये मेरा डायरेक्ट नंबर है जो आप लोगों के पास होगा, seven three zero double three four three six five two. कभी भी आपको कोई डाउट आता है 5 EMA Strategy को लेकर के तो आप मुझसे इस नंबर पे कॉल करके कंफर्म कर पाते हैं। और आप यूट्यूब पे देख लो, कोई भी ट्रेनर जो है अपना डायरेक्ट नंबर शेयर नहीं करता। ये मेरा डायरेक्ट नंबर है क्योंकि मुझे पता है कि इस strategy की एक्यूरेसी क्या है, इसको कैसे बेटर तरीके से यूज़ किया जा सकता है। मैंने इस पे डेढ़ साल अपने दिए हैं और डेढ़ साल से ट्रेड करते करते मुझे आइडिया लग गया है कि इस strategy के अंदर कौन-कौन से ऐसे प्लेसेस हैं जहां पे ये बेटर तरीके से काम करता है, ठीक है। और अगर आप नहीं सेशन ज्वाइन करते कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं यूट्यूब पे भी आपको दिखाता रहूंगा, डोंट वरी। लेकिन अगर आप चाहते हो कि एक ही बार में सारा कुछ समझना है, कोई क्वेश्चंस है, मुझसे बात करना है, लाइव इंटरेक्ट करके सीखना है, तो आप ज्वाइन करो। अदरवाइज यूट्यूब सफिशिएंट है आप लोगों के लिए, डोंट वरी। 5 EMA Strategy इतना कोई डिफिकल्ट नहीं है कि आपको सेशन लेने की जरूरत पड़ेगी। लेकिन हाँ, अगर आपको पूरी चीजें सीखनी है कि trading साइकोलॉजी क्या है, रिस्क मैनेजमेंट क्या है, डाइवर्सिफिकेशन कैसे करते हैं, कैपिटल एलोकेशन कैसे करते हैं, रिस्क पर ट्रेड कितना होता है, रिस्क पर डे कितना होता है, ये तमाम चीजें अगर आपको सीखनी है तो आपके लिए सेशन डेफिनेटली बेनिफिशियल होने वाला है। क्योंकि trading में strategy जो होती है उसका वेटेज सिर्फ 10% होता है। कंप्लीट सेटअप को समझना, उसके पीछे की स्टोरी को समझना, वो ज्यादा मैटर करता है। जो लोगों ने सेशन अटेंड किया हुआ है कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना कि आप लोगों को फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और इससे चैनल को सपोर्ट मिलता है। और जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं नंबर आपके सामने है, इस पे कनेक्ट करके जो है आप मेरे साथ संडे को ज्वाइन कर सकते हैं, ये वाला, ठीक है जी। चलो, एक छोटी सी कोशिश थी आप लोगों को दिखाने की कि किस तरीके से एक सिंपल सी strategy को आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट जो है निकाल के दे सकती है। मैं मिलता हूं आपसे संडे सेशन के अंदर। Till then take care and keep learning new things as always, क्योंकि लर्निंग ही आपको एक अच्छा एंड सक्सेसफुल trader बना सकती है। Thank you so much.